Hello friends, welcome to SEEKHSHA। कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं सभी लोग अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, एक इंपॉर्टेंट बात आज का लेक्चर शुरू करने से पहले, जो बहुत सारे मैसेजेस भी आए और कमेंट सेक्शन में भी बच्चों ने पूछा कि सर एग्ज़ाम पोस्टपोन होगा क्या। देखो, अभी तक यूपीएससी ने कुछ भी ऑफिशियली नहीं बोला है और एनडीए वगैरह के जो एग्ज़ाम्स थे, आज एनडीए का एग्ज़ाम था, संडे को भी एग्ज़ाम कंडक्ट कराया गया है। ऑल राइट, तो अभी हम कुछ नहीं बोल सकते। प्रेडिक्शंस करने को तो चाहे जितने मर्जी कर लो कि पोस्टपोन होगा नहीं होगा, पर जब तक फाइनली हमारे पास यूपीएससी की ऑफिशियल नोटिफिकेशन कोई नहीं आती तब तक हम यही लेकर के चलें कि हमारा एग्ज़ाम जो है नाइन्थ मई को होगा। ठीक है, अगर पोस्टपोन होना होगा तो हो जाएगा, उसमें इतना आपके सोचने से या इस डिबेट में पढ़ने से कोई फ़र्क पड़ने नहीं वाला है। अभी आपकी इतनी वैल्यू नहीं हुई है कि आपके सोचने या कहने से यूपीएससी को कुछ फ़र्क पड़े। ठीक है, तो तैयारी करते रहिए, पेपर पोस्टपोन होना होगा तो हो जाएगा, नहीं होना होगा तो कम से कम प्रिपेयर तो रहिए। चलिए, indian freedom struggle के ऊपर एमसीक्यूज करेंगे, पांच एमसीक्यूज करेंगे, इलेवेंथ लेक्चर है। ऑलराइट, चलिए तो फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं और प्रोसेस वही रहेगा, क्वेश्चंस आपके सामने आएंगे, क्वेश्चन को समझेंगे और खुद से आंसर करने की कोशिश करेंगे, then you will see the solution. पहला क्वेश्चन, इनमें से कौन सा सोशल रिफॉर्मर जो है सोशल इश्यूज के ऊपर वो लिखा करते थे अपने वीकली प्रभाकर में under the pen name of Lokhitwadi. ठीक है, तो दो तीन यहाँ पर आपको पॉइंट्स गिवन है कि सबसे पहले तो सोशल रिफॉर्मर थे, दूसरा कि उनका वीकली था जिसका नाम प्रभाकर था, और तीसरा उनका पेन नेम जो है लोकहितवादी था। ठीक है, ऑप्शंस गोपाल गणेश अगरकर, गोपाल हारी देशमुख, ज्योतिबा राव फुले या M G Ranade. Factual question है, डायरेक्ट फैक्चुअल क्वेश्चन है, आपको आता या नहीं आता वाला केस बनता है इसके अंदर सीधा। ठीक है, तो इसमें बिल्कुल भी तुक्केबाजी नहीं चलेगी। आंसर यहाँ पर रहेगा आपका ऑप्शन बी, गोपाल हरि देशमुख, गोपाल हरि देशमुख। ठीक है, तो ये आंसर आपने अच्छे से याद कर लेना है। देखो, इसमें एक चीज़ और इस तरह से भी पूछा जा सकता था कि वीकली प्रभाकर को कौन पब्लिश करता था। ठीक है, तो अभी यहाँ पर दो चीज़ें आपको एक साथ दे दी, वीकली प्रभाकर और लोकहितवादी, दो चीज़ें इकट्ठी दे दी, लेकिन आपको जो है दूसरे तरीके से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता था। ओके, तो गोपाल हरि देशमुख के बारे में अगर हम देखें तो सोशल रिफॉर्मर थे और कौन से रीजन से बिलोंग करते थे, महाराष्ट्र से बिलोंग करते थे। वीकली प्रभाकर उसमें लिखा करते थे, पेन नेम लोकहितवादी, जैसे कि मैंने आपको बताया। ठीक है, उसके अलावा ये जो थे ये बेसिकली टारगेट करते थे कि इंडियन सोसाइटी को कैसे रीऑर्गेनाइज किया जा सके रैशनल प्रिंसिपल्स के ऊपर, मॉडर्न वैल्यूज़ के ऊपर, सेकुलर वैल्यूज़ के ऊपर। हिंदू ऑर्थोडॉक्सी जो थी या जो रिलीजियस इनइक्वालिटी थी इंडियन सोसाइटी में उसके लिए ये जो है फाइट किया करते थे, कास्ट सिस्टम के अगेंस्ट जो है लड़ा करते थे। उसके बाद इन्होंने एक और वीकली स्टार्ट किया जिसका नाम था हितेचु, ठीक है, उसमें भी और उसके अलावा और भी बहुत सारे पीरियोडिकल्स थे जिसकी फाउंडेशन में इन्होंने रोल प्ले किया, जैसे ज्ञान प्रकाश, इंदु प्रकाश, लोकहितवादी, ठीक है। तो ये सारे जर्नल्स भी इन्होंने स्टार्ट किए। तो ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, एक बार देख लोगे तो गोपाल हरि देशमुख से रिलेटेड अगर कोई क्वेश्चन आता है तो वो गलत नहीं होगा तुम्हारा। सेकंड क्वेश्चन देखो, अगेन पीरियोडिकल से रिलेटेड क्वेश्चन है। Periodical Sudharak was started by, periodical Sudharak किसने स्टार्ट किया था? अगेन डायरेक्ट फैक्चुअल क्वेश्चन है, इधर you know it और you don't know it. Okay, Gopal Krishna Gokhale, Gopal Ganesh Agarkar, Gopal Hari Deshmukh, none of the above. अब बहुत से बच्चे गोपाल हरि देशमुख को तो पहले ही उड़ा देंगे क्योंकि कहेंगे सर ने गोपाल हरि देशमुख पढ़ा दिया, वहां पर कहीं पर भी सुधारक नहीं था। चलो ये वाला तुक्का यहाँ पर तो चल जाएगा क्योंकि मैं क्वेश्चंस करा रहा हूँ आपको। पेपर में ऐसे तुक्के तो नहीं चलेंगे ना, पेपर में तो तीनों ऑप्शंस अगर किसी को नहीं आता तो उसके लिए तो तीनों ही सही हैं, ठीक है। तो आंसर इस केस में होगा आपका option B, Gopal Ganesh Agarkar. Gopal Ganesh Agarkar will be the correct answer. Okay, तो गोपाल गणेश अगरकर के बारे में देख लेते हैं। एजुकेशनिस्ट थे और सोशल रिफॉर्मर थे, ये भी महाराष्ट्र से बिलोंग करते थे। बहुत से स्कूल्स और एजुकेशन सोसाइटीज़ की फाउंडेशन इन्होंने की, को फाउंडर रहे उनमें, जैसे New English School, Deccan Education Society, Maharashtra का फेमस फर्ग्यूसन कॉलेज, यहाँ तक कि ये वहाँ के प्रिंसिपल भी रह चुके थे। उसके अलावा ये केसरी जो जर्नल था जिसको लोकमान्य तिलक ने शुरू किया था, लोकमान्य तिलक के नाम दो हम पढ़ते हैं जर्नल्स, केसरी और महारथी, ठीक है। इन दो जर्नल्स के बारे में हम पढ़ते हैं, ठीक है ना। जब लोकमान्य तिलक से रिलेटेड क्वेश्चंस देखेंगे तब ये क्वेश्चन भी ज़रूर आएगा केसरी और महारथी से रिलेटेड। लैंग्वेज भी पूछ ली जाती है कि केसरी कौन सी लैंग्वेज में था और महारथी कौन सी लैंग्वेज में था, ठीक है। तो केसरी पब्लिश किया जाता था मराठी में और आपका महारथी जो है जो है वो किस में पब्लिश किया जाता था, वो पब्लिश होता था इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर। ये भी एक बड़ा फेवरेट क्वेश्चन जो है यूपीएससी का बन जाता है, तो ये याद होना चाहिए, ठीक है जी। तो एडिटर थे केसरी के लोकमान्य तिलक और उसके फर्स्ट एडिटर थे आपके गोपाल गणेश अगरकर केसरी के, जिसको शुरू किया था लोकमान्य तिलक ने। उसके बाद कुछ समय बाद इन्होंने अपना खुद का पीरियोडिकल जिसका नाम था सुधारक, जो बेसिकली अनटचेबिलिटी और कास्ट सिस्टम को टारगेट करता था, वो इन्होंने शुरू किया था, ठीक है। तो ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए सफिशिएंट है, इसके बाहर क्वेश्चन गोपाल गणेश अगरकर पे नहीं आएगा। नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन देखेंगे। हाँ, Who among the following founded the Servants of India Society? इनमें से किसने सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी की फाउंडेशन रखी? अगेन डायरेक्ट क्वेश्चन है, Gopal Krishna Gokhale, M G Ranade, Srinivasa Sastri या फिर महात्मा गांधी। वंस अगेन, लेकिन ये इजी क्वेश्चन है, ठीक है। अगर कोई भी तैयारी कर रहा है, MCQs वगैरह सॉल्व करते हो तो ये MCQ काफ़ी ज़्यादा देखने में मिलता है ऑलमोस्ट हर जगह पर, जहाँ पर भी हिस्ट्री के MCQs हैं वहाँ पर ये क्वेश्चन आपको दिख जाएगा, ठीक है। तो सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी के फाउंडर कौन थे? गोपाल कृष्ण गोखले। तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है। सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी के बारे में पढ़ लेते हैं। गोपाल कृष्ण गोखले ने इसकी फाउंडेशन की थी 1905 में। गोपाल कृष्ण गोखले जो है इंडियन नेशनल कांग्रेस का बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा थे, ठीक है। मॉडरेट सेक्शन को ये बिलोंग करते थे और एम जी रनाडे की हेल्प से, एम जी रनाडे जो थे वो गोपाल कृष्ण गोखले के, अ, जो है पॉलिटिकल गुरु थे, ठीक है। गोपाल कृष्ण गोखले हमारे लिए इसीलिए भी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं क्योंकि he was the political guru of whom, political guru, ये सवाल पूछा जाता है, political guru of Gandhi ji. Mahatma Gandhi के पॉलिटिकल गुरु जो थे वो थे गोपाल कृष्ण गोखले, और गोखले के पॉलिटिकल गुरु कौन थे? एम जी रनाडे, ठीक है। जो ये, अ, सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी थी, इसका एम क्या था कि किस तरह से, अ, नेशनल यूथ को ट्रेन किया जाए ताकि वो सर्विस, देश की सर्विस के लिए काम कर सकें, कॉन्स्टिट्यूशनल मीन्स के थ्रू इंडियन जो लोग हैं उनका इंटरेस्ट रिप्रेजेंट कर सकें, ठीक है। सेल्फलेस वर्कर्स जो हैं वो कैसे हिंदुस्तान को, अ, आगे बढ़ने में हेल्प कर सकते हैं, रिलीजियस स्पिरिट रेज करने में हेल्प कर सकते हैं। 1911 में सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी ने अपना एक पब्लिकेशन निकालना शुरू किया जिसका नाम था हितावदा। ये भी आपको पता होना चाहिए, याद होना चाहिए, पूछा जा सकता है कि किस ऑर्गेनाइजेशन, कौन सी ऑर्गेनाइजेशन ये पर्टिकुलर पब्लिकेशन निकालती थी, ओके। और सर्वेंट्स ऑफ इंडिया जो सोसाइटी थी, ये एक चीज़ आपने ध्यान रखनी है, ये अपने आप को पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ या बाकी की जो पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस हैं जैसे इंडियन नेशनल कांग्रेस, उनसे ज़्यादातर दूर ही रखते थे। ये मेन फोकस जो था वो था सर्विस कैसे लोगों को देनी है, ठीक है ना। चलिए next question, fourth question, consider the following tribal movements. कुछ ट्राइबल मूवमेंट्स आपको यहाँ पर गिवन है, आपको इनका क्रोनोलॉजी में अरेंज करना है, ठीक है। ट्राइबल मूवमेंट्स के ऊपर सवाल जो है पूछा जा सकता है, मैंने आपको पहले भी बताया। Santhal rebellion under Sidhu and Kanhu, Munda rebellion under Birsa Munda, uprising by Kols of Chota Nagpur. आपने इनको ऑर्डर में अरेंज करना है, ठीक है। चलो, अगर किसी को जरा सा भी आइडिया है डेट्स का, रफ आइडिया भी है, तो भी आंसर बहुत इजीली किया जा सकता है, ठीक है। अगर किसी को ये पता है कि भाई सबसे पहले तो थर्ड नंबर वाली जो कोल अपराइजिंग है वो हुई थी, तो ऑटोमेटिकली आपका आंसर डी हो जाएगा। बाकी तीनों ऑप्शंस आप ऑटोमेटिकली काट दोगे क्योंकि एक ही ऑप्शन में थ्री पहले है, ठीक है ना। तो आंसर यहाँ पर डी ही है। अब एक एक करके इसके बारे में, इन मूवमेंट्स के बारे में पढ़ लेते हैं। ऐसी जितनी ट्राइबल या पेजेंट मूवमेंट्स है क्वेश्चंस के थ्रू बीच बीच में करते रहेंगे, ठीक है। तो कोल जो रिबेलियन था छोटा नागपुर प्लेट्यू वाले रीजन में आपके 1820 से 1837 तक ये बेसिकली चला। जो इंडिजिनियस कोल लोग थे वहां पर, उन्होंने ये रिवोल्ट शुरू किया था। एंड रीजन क्या था, जो अनफेयर ट्रीटमेंट उनको मिल रहा था, चाहे वो लैंड टेन्योर है, चाहे वो एडमिनिस्ट्रेशन है, जो ब्रिटिश पावर्स थी उस एरिया में, उसके अगेंस्ट इन्होंने रिवोल्ट किया था। ऑलराइट, एंड इस रिवोल्ट को खत्म करने के लिए ब्रिटिशर्स ने थाउजेंड्स ऑफ कोल्स का मैसेकर किया, ओके, ताकि ब्रिटिश अथॉरिटी को वहां पर रीइम्पोज किया जा सके और 1837 तक ये जो रिबेलियन है कंप्लीटली खत्म हो गया। उसके बाद नेक्स्ट आता है आपका संतल रिबेलियन 1855 से 56, ठीक है, तो सेकंड नंबर पर ये आ जाता है। अब ये जो रिबेलियन था ये भी संतल जो लोग थे वो एग्रीकल्चर पीपल थे, राजमहल हिल्स वहां पर ये सेटल डाउन हुए हुए थे प्लेन एरियाज में। अब ये रिबेलियन शुरू हुआ था जमींदार्स के अगेंस्ट, ठीक है, और उन मनी लेंडर्स के अगेंस्ट जिनको सपोर्ट मिल रहा था पुलिस ऑफिस, पुलिस वालों का और ज़मींदारों का, जो पेजेंट्स को काफ़ी ज़्यादा ऑप्रेस कर रहे थे, उनसे उनकी ज़मीनें छीनी जा रही थी, उनसे टैक्स के रूप में बहुत ज़्यादा पैसा जो है वो, अ, छीना जा रहा था। तो इसी वजह से ये रिबेलियन शुरू किया गया एंड धीरे-धीरे ये जो रिबेलियन था एंटी ज़मींदार और एंटी मनी लेंडर से समय के साथ एंटी ब्रिटिश मूवमेंट बन गया और इस मूवमेंट को लीड किया था सिद्धू एंड कानू ने। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है, लीडर्स का नाम भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है, डायरेक्ट सवाल पूछा जाता है उसके ऊपर भी, ठीक है, डायरेक्ट सवाल पूछा जाता है। सिद्धू एंड कानू दो भाई थे, ओके, एंड संथल्स ने ये प्रोक्लेम किया कि इस रीजन में कंपनी रूल को ख़त्म कर दिया गया है और एक बार इन्होंने ऐसा भी किया कि भागलपुर और राजमहल से के बीच में जो भी रीजन था उसको डिक्लेयर कर दिया कि ये अब, अ, यहाँ पर कोई कंपनी रूल नहीं है, ये एक ऑटोनॉमस रीजन है जिसको संथल्स अपने आप जिसकी एडमिनिस्ट्रेशन करेंगे। अल्टीमेटली इस रिबेलियन को 1856 में ख़त्म कर दिया गया। उसके बाद आता है आपका मुंडा रिबेलियन। ये बिरसा मुंडा ने इसको लीड किया, काफ़ी फेमस रिबेलियन है 1899 से 1900। तो अब आपको क्रोनोलॉजी एक तरह से क्लियर होगी, एक रफ आइडिया आपने रखना है, ठीक है। एग्जैक्ट डेट्स नहीं भी आते तो रफ आइडिया भी रखोगे तब भी इस तरह के क्रोनोलॉजी वाले क्वेश्चंस इजीली क्लियर कर दोगे, ठीक है। तो बिरसा मुंडा ने इसको लीड किया नियर, अ, साउथ ऑफ रांची, ये जो है रिबेलियन स्टार्ट हुआ था, okay. And as a religious movement, uh, जो है ये रिबेलियन स्टार्ट हुआ था। जो मुंडा ट्राइब था वो बिरसा मुंडा के, अ, अराउंड गैदर उन्होंने करना शुरू किया, ठीक है। और समय के साथ साथ ये फ्यूडल ज़मींदारी और जो मनी लेंडर्स एक्सप्लॉइट कर रहे थे, फॉरेस्ट कॉन्ट्रैक्टर्स एक्सप्लॉइट कर रहे थे लोगों को, उन सब के अगेंस्ट ये रिबेलियन हो गया, ठीक है। And Birsa proclaimed a rebellion to establish Munda rule in the land and encourage the killing of thekedars and jagirdars and rajas and hakims and Christians, okay. तो काफ़ी, अ, बड़े स्केल के ऊपर जो है एक वायलेंट मूवमेंट जो है ये इमर्ज हुआ। अल्टीमेटली बिरसा मुंडा को कैप्चर कर लिया गया और फरवरी 1900 में ही डाइड इन द जेल। और अल्टीमेटली बिरसा मुंडा के बाद कोई इफेक्टिव लीडरशिप ना होने की वजह से द रिबेलियन फेल्ड, ठीक है। तो ये तीन रिबेलियंस का आपको अब इन्फॉर्मेशन हो गई है, इनमें से कोई सवाल आता है तो आप कर लोगे इजीली उसको। चलिए लास्ट क्वेश्चन देखेंगे, अगेन पेजेंट मूवमेंट के ऊपर है। 1930 में Karshak Sangams was well known for leading peasant movements in which of the following regions. Karshak Sangams जो हैं ये कहाँ पर पेजेंट मूवमेंट को लीड कर रही थी, कौन से रीजन में? मालाबार रीजन में आपका साउथ वाला रीजन हो गया, यूनाइटेड प्रोविंसेस, ठीक है, आपका जो नॉर्थ, अ, इंडिया वाला जो यूपी वाला रीजन हो गया, सेंट्रल प्रोविंसेस या फिर मैसूर, कहाँ पर जो है कर्षक संगम्स जो है पेजेंट मूवमेंट्स को लीड कर रहे थे 1930s में। अगेन क्वेश्चन आता है तभी कर सकते हो, नहीं तो तुक्का लगाने का इसमें कोई फायदा नहीं है। आंसर यहाँ पर ऑप्शन ए होगा, मालाबार रीजन। ओके, तो 1930 में मालाबार रीजन ऑफ केरला में ये पावरफुल पेजेंट मूवमेंट जो है स्टार्ट हुई, डेवलप होनी, और इसमें मेन रोल जो प्ले किया था वो कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी के एक्टिविस्ट्स ने किया था। ओके, एंड ये जो पेजेंट मूवमेंट्स थी, they were touring the villages, सारे विलेजेस को घूम रहे थे ताकि पेजेंट्स को इकट्ठा किया जा सके, और साथ ही साथ कृषक संगम्स जिनको पेजेंट एसोसिएशंस बोला जाता है वो ऑर्गेनाइज की जा रही थी। ठीक है, इससे ज़्यादा डिटेल में हमें इसकी जाने की ज़रूरत नहीं है, अपने लिए इतना सफिशिएंट है, इससे बाहर क्वेश्चन नहीं आएगा। ओके, चलो तो ओके गाइस, यहाँ पर हमारे पांच क्वेश्चन जो हैं वो खत्म हो जाते हैं हिस्ट्री के। ऐसे ही क्वेश्चंस करते रहेंगे जब तक एग्ज़ाम नहीं हो जाता। ठीक है, पूरी कोशिश रहेगी। बाकी की वीडियोस आपके सामने, और ज़्यादा समय अपना बर्बाद करने की ज़रूरत नहीं है इधर उधर चीज़ों में मत्था घुसाने में कि पेपर कैंसिल होगा या नहीं होगा। होना होगा तो सबके लिए होगा, नहीं होना होगा तो किसी के लिए भी नहीं होगा, उसमें आप कुछ कर नहीं सकते हो। पढ़ाई करो, तैयारी करो, जोर लगा के, वो अपने बस में है, वही करना है। ठीक है, चलो मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए all the best and bye bye.